Okay, good evening to all. Sound picture clear है? कोई इशू तो नहीं है साउंड पिक्चर में? बताएं आप। साउंड पिक्चर क्लियर है? कोई इशू तो नहीं है साउंड पिक्चर? सब कुछ क्लियर है बेटा। आज स्टार्ट करते हैं हम नर्वस सिस्टम। पहले हम बात करेंगे नर्वस सिस्टम की, एपीएचई की। बेसिकली नर्वस सिस्टम क्या है, ठीक है ना, मतलब उसका हम डिटेल में तो बहुत पढ़ते हैं, बट उसका आउटलाइन जो है बेसिक उसको समझो। नर्वस सिस्टम क्या है और उस पर कौन कौन सी ड्रग्स हमको एक्ट करना है। मतलब हमने हेडिंग में लिखा है नर्वस सिस्टम इन हमारे ड्रग, उनके बीच कैसा आपस में कोऑर्डिनेशन चलता है, कैसे ड्रग्स काम करती हैं और उनकी जरूरत हमें कब पड़ती है, इन सब चीजों के बारे में हम आज बात करेंगे, ठीक है ना। तो यहां से बेसिकली हमने थीम अपनी टोटल चेंज की है। जनरल फार्माकोलॉजी हमारा कंप्लीट हुआ था, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है, जो मैं करा चुका हूं। अब बात करते हैं नर्वस सिस्टम एंड ड्रग्स, ठीक है ना, कौन सा नर्वस सिस्टम है और उस पर कौन सी ड्रग्स काम करती हैं। तो बेसिकली देखें तो हमारा जो नर्वस सिस्टम होता है, नर्वस सिस्टम का मतलब ऐसा नहीं होता कि नर्वस हो जाए तो उस सिस्टम को नर्वस सिस्टम बोलते हैं। जो नर्व से मिलके बना है उस सिस्टम को हम लोग क्या बोलते हैं, नर्वस सिस्टम्स बोलते हैं। उसके सबसे जो बेसिक यूनिट्स होती है, स्मॉलेस्ट यूनिट्स होती है, वो हमारा न्यूरॉन होता है। तो वही उसका पूरा नेटवर्क है, वायरिंग है ये हमारी बॉडी की जो फैली हुई है पूरी, ठीक है ना, जो वायरिंग फैली हुई है और आपस में वो वायरिंग कनेक्ट होती है, ठीक है ना। तो उसी कोऑर्डिनेटेड सिस्टम को हम लोग मिलके जो बन रहा है उसको ही क्या बोलते हैं हम लोग, नर्वस सिस्टम बोलते हैं। अब कहीं ना कहीं जब तक नर्वस सिस्टम हमारा अच्छा काम करता रहता है तो हमको कोई ड्रग की जरूरत नहीं पड़ती, लेकिन अगर हमारा नर्वस सिस्टम हमारा साथ नहीं दे, वो डिस्टर्ब हो जाता है, तो फिर हमें ड्रग्स की जरूरत पड़ जाती है। तो इसलिए फिर हम ड्रग्स को देते हैं नर्वस सिस्टम के लिए। जनरली हमको कोई जरूरत नहीं होती, हमारा नॉर्मल है तो सब कुछ ठीक है। तो बात करते हैं नर्वस सिस्टम के। देखो देखा जाए तो दो डिविजन्स होते हैं, जो दो डिविजन्स बनाए गए हैं ना उसकी बाउंड्री के बेसिस पे बना दिए गए। ब्लड ब्रेन बैरियर के जो अंदर है पूरा, उसको बोलते हैं हम लोग सेंटर नर्वस सिस्टम बोलते हैं। वो हमारा कंट्रोलिंग सेंटर है, मतलब वो ऊपर बैठा हुआ है और सबको कंट्रोल कर रहा है। उसने अपने जो मेंबर्स हैं, उसने अपने मेंबर्स जो है ना बाहर निकाल दिए हैं ब्लड ब्रेन बैरियर से पेरिफेरल साइट्स पर, तो उसको बोलते हैं हम लोग पेरिफेरल नर्वस सिस्टम बोलते हैं। मतलब आपका सेंटर यहां पर है, कंट्रोलिंग सेंटर ये है, यहां से जो वायर्स निकल गए बाहर की ओर हमारी बॉडी में, उन्हीं को क्या बोलते हैं हम लोग, पेरिफेरल नर्वस सिस्टम बोलते हैं। और वो वायर एक्चुअल में क्या है, वायर नहीं है वो भाई, वो न्यूरॉन्स है हमारे। क्या है, न्यूरॉन्स हैं। और वो न्यूरॉन्स आप खुद जानते हो कि हमारे पास ट्वेल्व पेयर्स क्या होती हैं, क्रेनियल नर्व्स होती हैं जो हमारे बाहर जा रही हैं, और थर्टी वन पेयर्स क्या होती हैं, स्पाइनल नर्व्स होती हैं। तो सेंट्रल नर्वस सिस्टम का मेन पार्ट हमारा ब्रेन होता है और स्पाइनल कॉर्ड होता है। तो ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड से ये कनेक्शंस गए हुए हैं पेरिफेरल साइड पर, तो उन्हीं को बोलते हैं हम लोग पेरिफेरल नर्वस सिस्टम बोलते हैं, ठीक है ना।
अब इस पेरिफेरल नर्वस सिस्टम में दो टाइप के ये नर्व्स होते हैं, हमारे न्यूरॉन्स होते हैं। एक सेंसरी न्यूरॉन होते हैं, दूसरे, दूसरे जो होते हैं मोटर न्यूरॉन होते हैं। सेंसरी न्यूरॉन मतलब हमको अगर यहाँ किसी ने टच किया या गर्म लगा या ठंडा लगा, कुछ भी हुआ, तो उसका जो सिग्नल ब्रेन तक लेके जाएंगे, ठीक है ना, वो हमारे सेंसरी न्यूरॉन्स कहलाते हैं। फिर ब्रेन उस पर डिसीजन लेगा कि यार व्यक्ति आपको क्या करना है, हाथ हटाना है, नहीं हटाना है, या सामने वाले को मारना है, पीटना है, जो भी चीजें हैं वो आपका सेंट्रल नर्वस सिस्टम ऑर्डर करेगा। ये ऑर्डर करेगा, ये डिसीजन लेगा, और डिसीजन जो जाएगा वो जिस न्यूरॉन से जाता है उसको बोलते हैं हम लोग मोटर न्यूरॉन। मोटर न्यूरॉन वहां जाएगा और वो सोमेटिक मोटर न्यूरॉन जो होता है वो काम करेगा। वो जाएगा सोमेटिक नर्वस सिस्टम से कहेगा यार वहां पे बहुत गर्म लग रहा है, जल्दी से हाथ को क्या कर लीजिए, अब अलग कर लीजिए। तो वो रिफ्लेक्स एक्शन से भी हो जाती है वो चीजें, बट मैं एग्जाम्पल बता रहा हूं, जैसे किसी ने हमको यहाँ पे पकड़ा है और हमको उसको रिमूव करा है, तो वो पूरा सिस्टम चलता है। जो सिग्नल यहां से जाएंगे और जो भी एक्शन लिया जाएगा वो कौन से लेंगे, हमारे मोटर न्यूरॉन्स लेंगे। मोटर न्यूरॉन्स के डिवीजन्स होते हैं पेरिफेरल साइड्स पे हमारे। एक होता है आपका सोमेटिक डिवीजन। सोमेटिक का मतलब ये है कि जो आपके वॉलेंट्री फंक्शंस को कंट्रोल कर रहा है वो सोमेटिक नर्वस सिस्टम होता है हमारा, ठीक है ना। और जो हमारे ऑटोमेटिक जो सिस्टम होते हैं, जो ऑटोनॉमिक फंक्शंस होते हैं, जो आपके इनवॉलेंट्री एक्शंस होते हैं जिन पर हमारा कोई कंट्रोल नहीं है, ठीक है ना, उनको जो कंट्रोल करता है उसको बोलते हैं हम लोग Autonomic Nervous System बोलते हैं। Autonomic Nervous System को हम कंट्रोल नहीं कर सकते। जैसे आज हार्ट रेट है, आप अपनी हार्ट रेट को नहीं रोक सकते, ना आप अपने ब्लड प्रेशर को कंट्रोल कर सकते, ना आप अपने एचसीएल सिक्रीशन को कंट्रोल कर सकते हो। वो आपका फंक्शन ऐसा है कि वो हमारे कंट्रोल में नहीं है, वो इनके कंट्रोल में है। किसके? सेंट्रल नर्वस सिस्टम के। वो कैसे कंट्रोल करते हैं? मोटर नर्व्स के थ्रू वो कंट्रोल कर रहे हैं। तो वो Autonomic Nervous System में जैसे हार्ट का कंट्रोल है, ग्लैंड्स का कंट्रोल है, हमारे इंटरनल ऑर्गन्स का कंट्रोल है, ठीक है ना, स्मूथ मसल्स होती हैं जो हमारे इंटरनल, उनका कंट्रोल होता है। तो वो कंट्रोल है Autonomic Nervous System का। अब Autonomic Nervous System अपनी बॉडी में दो तरीके से काम करता है। एक जो होता है वो एग्रेसिव होता है और दूसरा जो होता है वो आपका क्या होता है, शांत होता है एकदम, ठीक है ना, वो ज्यादा कुछ नहीं करता। तो ये जो एग्रेसिव वाला होता है, जो इमरजेंसी सिस्टम होता है, उसको हम बोलते हैं सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम बोलते हैं। और उसका जो मेन करता धरता है, जो मेन उसको कंट्रोल करने वाला व्यक्ति है, वो है हमारा न्यूरोट्रांसमीटर। किसी भी नर्वस सिस्टम की जो जान है वो उसका न्यूरोट्रांसमीटर होता है। यानी ये तो वायर डले हैं, वायर के अंदर जो फ्लो होना है वो कौन होना है, न्यूरोट्रांसमीटर ही फ्लो होता है। पूरा जो काम कराएगा वो न्यूरोट्रांसमीटर ही कराएगा। ये तो वायरिंग है, वायरिंग के अंदर जब तक करंट नहीं होगा फ्लो, इलेक्ट्रॉन्स फ्लो नहीं होगा, तो वैसे ही यहां पर सिस्टम है, इसके अंदर जो पूरा फ्लो होता है वो न्यूरोट्रांसमीटर है। अगर वो न्यूरोट्रांसमीटर सोमेटिक न्यूरॉन्स में फ्लो हो रहा है तो वो क्या कराएगा, वॉलेंट्री फंक्शंस कराएगा। अगर वो ऑटोनोमिक न्यूरॉन्स में फ्लो हो रहा है तो हमारे ऑटोमेटिक फंक्शन को कंट्रोल करेगा। और यहां पर सिंपैथेटिक न्यूरॉन है तो वो हमारा न्यूरोट्रांसमीटर क्या होगा, नॉरएपिनेफ्रिन होगा। और अगर पैरासिम्पैथेटिक है मतलब कोलिनर्जिक नर्वस सिस्टम है तो वो हमारा न्यूरोट्रांसमीटर क्या होगा, एसिटाइल कोलिन होगा। तो ये बिल्कुल बेसिक चीजें हैं जो अपन यहाँ पे पढ़ने वाले हैं आगे, क्योंकि अगर आपको ये पता नहीं रहेगा तो ड्रग पता नहीं चलेंगी, ठीक है ना।
तो यहाँ पे कि ये जो होते हैं ना सेंसरी न्यूरॉन, देखो हमने भी देखा है, हमारे साथ भी ये समस्या होती है और सबके साथ होती है। हम भूल जाते हैं एग्जाम में कि सेंसरी न्यूरॉन को एफरेंट बोलते हैं कि मोटर न्यूरॉन को एफरेंट बोलते हैं। देखो सेंसरी सब पे बन जाएगा, सेंसरी मतलब सेंसेशन को डिटेक्ट करने वाला, जो सिग्नल कहां से लेके जाएगा, हमारे ऑर्गन से लेके ब्रेन को जाएगा, सेंट्रल नर्वस सिस्टम को। और मोटर न्यूरॉन क्या करेगा, उस पर एक्शन करेगा, तो वो याद रहता है। लेकिन हम भूलते हैं इफेक्टर और अफरेंट को। तो याद रखना सेंसरी का अफरेंट होता है और मोटर इफेक्ट मतलब क्या होता है, कोई चीज को करना है हमें, इफेक्ट का मतलब होता है करना, तो इफेक्ट से याद रखो कि मोटर रहता है वो, मोटर इफेक्ट याद रखना। मोटर न्यूरॉन काम करते हैं तो इफेक्ट आता है, तो इफेक्ट उसको क्या बोलते हैं हम लोग, एफरेंट बोलते हैं। उसको क्या बोलते हैं हम लोग, इफरेंट बोलते हैं। और जो अफरेंट होता है, अफरेंट वो लेके जाता है। तो कई बार एग्जामिनर क्या होता है, आपसे सेंसरी और मोटर ना पूछ के ये सरल सी एपीएचई की चीज पूछ ली जाती है हम लोगों से कि जो सिग्नल्स है उसको लेके कौन जाएगा, तो वो आपको पता है सेंसरी, लेकिन अफरेंट बोलते हैं सेंसरी को। और जो मोटर रहता है उसको क्या बोलते हैं हम लोग, इफरेंट बोलते हैं। ये क्लियर आपको ध्यान रखना है, ठीक है, ये क्लियर। अब अगर एक क्वेश्चन ये आते हैं बिल्कुल सिंपल से कि कितने पेयर हमारी क्रेनियल नर्व्स होती हैं, तो 12 पेयर्स होती हैं, और 31 पेयर्स क्या होती हैं, स्पाइनल नर्व्स होती हैं। तो क्या सभी नर्व्स हमारी सेंसरी होती हैं और कुछ मोटर्स होती हैं? कुछ ऐसी होती है, कुछ सेंसरी भी है, कुछ मोटर्स भी है, तो कुछ दोनों नेचर की करती हैं, मतलब वो मिक्स्ड भी होती हैं, सेंसरी का भी काम कर रही हैं और मोटर का भी काम कर रही हैं। तो वो हमारे अलग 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 ऑर्गन्स पर जैसी सप्लाई होती है वैसे उनके हमने नाम रख दिए। उनका कुछ का नेचर सेंसरी है तो कुछ का नेचर मोटर है, तो कुछ का नेचर क्या है, मिक्स्ड है वो आपकी, ठीक है। तो वो आगे जब अपन पढ़ेंगे तो उसमें मैं आपको बताऊंगा। ये तो आउटलाइन था। अब बात करते हैं सेंसरी सेक्शन की। अगर जैसे आपको क्वेश्चन आता है पेरिफेरल नर्वस सिस्टम किससे मिलके बना है, मोटर से या आपका सेंसरी से, तो दोनों से मिलके बना है। अगर आपसे कोई पूछता है कि Autonomic Nervous System में मेनली कौन पार्टिसिपेट करते हैं, तो मोटर न्यूरॉन्स ही पार्टिसिपेट करते हैं, क्योंकि Autonomic Nervous System को भाई इसकी बात मान के एक्शन लेना है, समझ रहे हैं? तो एक्शन लेना है मतलब मोटर रहेगा वहां पर। अब अगली चीज होती है कि सेंसरी सेक्शंस में रहता क्या है एक्चुअल में। सेंसरी सेक्शन में कुछ हमारे फिजियोलॉजिकल रिसेप्टर होते हैं, ये ड्रग वाले रिसेप्टर नहीं है, ये ड्रग वाले नहीं है भाई, ये फिजियोलॉजिकल चीजों को पकड़ते हैं वो रिसेप्टर से, जैसे कीमो रिसेप्टर हो गया हमारा, कोई भी केमिकल्स वगैरह है उसको ये डिटेक्ट कर लेगा, बैरो रिसेप्टर है, ऑस्मो रिसेप्टर है, इसके अलावा थर्मो रिसेप्टर भी हो सकता है जो टेम्परेचर को डिटेक्ट कर लेगा, टेक्टाइल रिसेप्टर्स भी हो सकते हैं जो टच वगैरह के लिए रहते हैं, टेक्टाइल सेंसेशंस होते हैं। इसके बाद सेंसेस होते हैं, हमारी बॉडी के जो सेंसेस होते हैं, जैसे टेस्ट है, साइट है, हियरिंग है, स्मेल है और टेस्ट है, ये हमारे मेन होते हैं। इन्हीं के आधार पर तो हम डिसीजन लेते हैं कि अगर मान लो हमें कुछ लगा, टेस्ट गड़बड़ लगा, तो टेस्ट लगा गड़बड़ तो उसको ये डिटेक्ट कर लेगा, वहां से मोटर बोलेगा उसको मत लो, अब उसको हटा दो यहां से, तो ये मोटर वॉलेंट्री फंक्शंस हो गया, ठीक है ना।
अगर मान लो कोई ज्यादा ही टेस्ट हुआ, उसने हमारे जीआईटी को इरिटेट कर दिया, तो हमारा फिर Autonomic Nervous System एक्शन लेगा, वो वॉमिटिंग करा देगा सपोज, समझ रहे हैं? मतलब कोई हमारा ऐसा सिस्टम काम करेगा बॉडी का कि वो वॉमिटिंग करा देगा, तो अल्टीमेटली या सीटीजेड स्टिमुलेट हो जाएगा यहाँ पर, कीमोरिसेप्टर ट्रिगरोजन, या रिफ्लेक्सली वॉमिटिंग हो जाएगी। तो अल्टीमेटली क्या होता है, यहीं से पूरा सिस्टम आपका ऑपरेट होने वाला है। तो ये आपके सेंसेस होते हैं, टेस्ट है, साइट है, हियरिंग है, स्मेल है और टेस्ट है। तो इस डायग्राम को बना लीजिए आप। तो ये तो मैंने बताया आपको नर्वस सिस्टम का बेसिक एकदम। अब अलग-अलग हमको पढ़ना होता है। देखो पेरिफेरल नर्वस सिस्टम के सेक्शंस क्या होते हैं, सोमेटिक नर्वस सिस्टम और Autonomic Nervous System होता है। Autonomic Nervous System के दो ब्रांचेस होते हैं, एक होता है हमारा सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम और दूसरा होता है पैरासिम्पैथेटिक। सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम को हम लोग क्या बोलते हैं, एडिनर्जिक नर्वस सिस्टम, और पैरासिम्पैथेटिक को क्या बोलते हैं हम लोग, कोलिनर्जिक नर्वस सिस्टम। जब हम पहली बार कभी पढ़ते हैं ना इसको, पहली बार जब पढ़ते हैं तो चीजें कठिन लगती हैं, हमको ये याद नहीं होता कि पैरासिम्पैथेटिक को कोलिनर्जिक बोलते हैं और सिंपैथेटिक को एडिनर्जिक बोलते हैं। भाई शुरुआत की बातें नहीं होता है याद। और उसका सिंपल सा है, पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम को कोलिनर्जिक सिस्टम बोलते हैं। पीसी होता है, पर्सनल कंप्यूटर होता है, उससे याद रखना जो लोग भूल जाते हैं। पैरासिम्पैथेटिक मतलब आपका वहां पर कोलिनर्जिक नर्वस सिस्टम। दूसरा तरीका यह है, पीसी से याद कर लो आप, जब वो याद हो गया तो सिंपैथेटिक मतलब एडिनर्जिक, होते तो दो ही हैं, या तो एडिनर्जिक या कोलिनर्जिक, तो ये याद रखना। ये है नर्वस सिस्टम की कहानी। अब बात करते हैं हम ड्रग की ओर चलते हैं। जब ड्रग इस पे काम करते हैं तो जिसकी समस्या वो ड्रग होगी, ठीक है। जैसे मान लो स्केलेटल मसल्स पे जो ड्रग एक्ट करती है वो हम दो पढ़ते हैं सोमेटिक नर्वस सिस्टम पर, एक होते हैं हमारे लोकल एनेस्थेटिक होते हैं, दूसरे हमारे होते हैं स्केलेटल मसल्स रिलैक्सेंट होते हैं। वो आपके हमारे स्केलेटल मसल्स पे ही काम कर रहे हैं, उसका रिलैक्सेशन करा रहे हैं। और लोकल एनेस्थेटिक हैं तो वो भी हमारे लोकली मसल्स पे ही काम कर रहे हैं, लोकल सेंसेशंस को लॉस करा रहे हैं वहां पर, तो वो कहलाते हैं हमारे सोमेटिक नर्वस सिस्टम पर जो काम करते हैं। किस पे काम करते हैं? सोमेटिक नर्वस सिस्टम पर जो काम करते हैं उनको हम बोलते हैं सोमेटिक नर्वस सिस्टम पर जो ड्रग हमारी काम करती है उसमें आपके लोकल एनेस्थेटिक आते हैं और आपके स्केलेटल मसल्स रिलैक्सेंट आते हैं। ये हो गया। इसके बाद आप आते हैं सीएनएस पर। सीएनएस पर जो ड्रग काम करती है वो सीएनएस के अंदर ही जाके काम करेंगी, बाहर वाले जो वायरिंग्स है उन पे काम नहीं करेंगी। उन पे काम करने के लिए हमारे पास है drug acting on autonomic nervous system और drug acting on somatic nervous system. मैं आपको बता चुका हूं उसमें लोकल एनेस्थेटिक और स्केलेटल मसल्स रिलैक्सेंट होते हैं, ठीक है। अब आता है सबसे महत्वपूर्ण कि सीएनएस पे कौन कौन सी ड्रग काम करती है। भाई जो सीएनएस की समस्या है उसमें जैसे सेडेटिव ड्रग्स हैं वो सीएनएस पे काम करती हैं, जनरल एनेस्थेटिक सीएनएस पे काम करता है, एंटी एपिलेप्टिक ड्रग सीएनएस पे काम करती है, एंटी पार्किंसोनिज्म सीएनएस पे करती है, एंटी डिप्रेसेंट सीएनएस पे करती है, एंटी साइकोटिक सीएनएस पे करती है। तो जो सीएनएस की डिसीज है उनको ठीक करने के लिए जो एक्चुअल में जिनका रीजन कहां से आया है, सीएनएस के अंदर कुछ डिस्टर्बेंस हुआ है, तो उनको हम बोलते हैं ड्रग एक्टिंग ऑन सीएनएस बोलते हैं, जो आगे हम पढ़ेंगे। फिर क्या आता है, दूसरा सेक्शन आता है drug acting on the peripheral nervous system. तो उसमें दो पार्ट रहते हैं हमारे, सोमेटिक नर्वस सिस्टम पर ड्रग एक्ट करने वाली जो हमारे वॉलेंट्री फंक्शंस को अफेक्ट करेंगी, उसमें हमारा है लोकल एनेस्थेटिक और स्केलेटल मसल्स रिलैक्सेंट। इसके बाद आता है दूसरा section drug acting on the involuntary functions, तो उसको बोलते हैं हम लोग Autonomic नर्वस सिस्टम। क्या बोलते हैं उसको हम लोग? Autonomic Nervous System बोलते हैं उसको, बोलते हैं हम लोग Autonomic Nervous System. उस पर जो ड्रग काम करेंगी वो या तो इसको बढ़ाने वाली होंगी, बढ़ाने वाली होंगी तो उनको बोलोगे एडिनर्जिक ड्रग्स, या कम करने वाली होंगी तो उनको बोलोगे एंटी एडिनर्जिक ड्रग, ठीक है ना। ऐसे ही कोलिनर्जिक सिस्टम पर है हमारे, या तो कोलिनर्जिक सिस्टम के साथ जो खड़े रहेंगे उनको बोलोगे कोलिनर्जिक ड्रग, और जो कोलिनर्जिक सिस्टम को अपोज करेंगे उनको बोलोगे एंटी कोलिनर्जिक ड्रग। तो मतलब यहाँ पे दो दो सेक्शंस हो सकते हैं, एक इनको बढ़ाने वाले, कम करने वाले, बढ़ाने वाले और कम करने वाले, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। इतना क्लियर है बताइए, ये जो आउटलाइन बताया इतना सबको क्लियर है, इसमें किसी को कोई दिक्कत बताएँ? अगर कोई कुछ डाउट हो तो पूछ लीजिए, फिर मैं आगे बात करता हूं। अब इसी डायग्राम को हम दूसरे तरीके से बनाते हैं, इसी डायग्राम को हम लोग दूसरे तरीके से बनाएंगे, ठीक है ना। इसको दूसरे तरीके से समझ रहे हो, इसको हम न्यूरॉन के फॉर्म में बनाते हैं, ठीक है ना। हम इसको न्यूरॉन के फॉर्म में डायग्राम को अब बनाते हैं, इसको हम बनाते हैं न्यूरॉन के फॉर्म में। न्यूरॉन रहेगा और उस न्यूरॉन के थ्रू हम लोग डायग्राम बनाएंगे इसको, ठीक है। इसको बना लें सभी लोग प्रॉपरली। अब ये शुरुआत है अभी, तो इसमें बहुत सी चीजें हैं आगे। तो क्या होता है शुरुआत में हमें मैप तो पता हो कि हम चल कहां रहे हैं, ठीक है ना। तो अब हम जैसे बोलेंगे, अब हम बात करेंगे यहां पर नेक्स्ट जो है कि जो ये न्यूरॉन्स होते हैं इनका क्या कैसा सिस्टम रहता है। अभी भी हम ड्रग की बात नहीं कर रहे हैं, बिल्कुल सिंपल सी बातें कर रहे हैं। यहां पर टाइप्स ऑफ नर्व्स की बात करेंगे। यहां पे कॉलम बनाइए आप, पहला लिखिए टाइप्स ऑफ नर्व्स। न्यूरॉन छोटा होता है, नर्व बड़ी होती है, बस इतना। या नर्व जो होता है उसमें एक्सोन का बहुत सारा बंडल हो जाता है और प्रोजेक्शन निकल जाते हैं फिर बहुत सारे, तो उसको हम नर्व्स बोलने लगते हैं, ठीक है। जो सिंगल सेल होती है वो हमारी न्यूरॉन कहलाती है। सिंगल सेल को हम लोग क्या बोलते हैं? न्यूरॉन बोलते हैं, ये ध्यान रखना। सिंगल सेल को हम लोग क्या बोलते हैं? न्यूरॉन बोलते हैं। सिंगल सेल जो होती है हमारी उसको हम लोग न्यूरॉन बोलते हैं, ठीक है। तो यहां पर टाइप्स ऑफ नर्व्स बनाना है, ठीक है ना, और न्यूरोट्रांसमीटर बताना है आपको। यहां पे पहला रहेगा टाइप्स ऑफ नर्व, दूसरे कॉलम में रहेगा यहां पर न्यूरोट्रांसमीटर एट साइनेप्स। अभी साइनेप्स के बारे में भी पूरी बात होगी, साइनेप्स, ठीक है ना, न्यूरोट्रांसमीटर एट साइनेप्स, ठीक है ना। और यहां पर साइनेप्स भी हो सकता है और गैंग्लियन भी हो सकता है, ठीक है ना। जो न्यूरॉन का जंक्शन होता है उसको हम लोग गैंग्लियन बोलते हैं। न्यूरोट्रांसमीटर एट इफेक्टर, इफेक्टर मतलब जो हमारे ऑर्गन्स हैं जो एक्शन लेने वाले हैं, ठीक है ना। तो ये है। अब वायर है भाई, वो कोई वायर ऐसा हो सकता है जिसमें बीच में कट लगा होगा, किसी में नहीं लगा होगा। तो सोमेटिक जो होते हैं, सोमेटिक नर्वस सिस्टम जो होता है हमारा, उसमें कोई भी आपका वो नहीं होता, सीधा यहां से जाएगा ऑर्गन तक जाएगा। कोई भी इसमें क्या रहता है, सोमेटिक जो मोटर न्यूरॉन होता है उसमें कोई भी आपका नहीं होता। यहां पर ये हमारा सीएनएस है, सीएनएस से ये निकलेगा यूनिफॉर्मली, यहां से जाएगा सीएनएस से और इफेक्टर तक पहुंचेगा पूरा। ये यूनिफॉर्म होता है, इसमें कोई भी गैंग्लियन वगैरह नहीं होता है, ध्यान रखना। ये पहली चीज पूछी जाती है। सोमेटिक न्यूरॉन जो होता है यूनिफॉर्म होता है, उसमें कोई भी गैंग्लियन या जंक्शन नहीं होता। और जब वो ऑर्गन पर पहुंचता है तो ये जो रीजन होता है इसको हम लोग बोलते हैं न्यूरोमस्कुलर जंक्शन बोलते हैं, जहां वो पहुंच गया है ऑर्गन पर, ठीक है। इसमें क्योंकि ये जो ऑर्गन है बेटा वो सोमेटिक नर्व में ये स्केलेटल मसल्स है। क्या है? स्केलेटल मसल्स है। तो मसल्स और न्यूरॉन का जंक्शन क्या कहलाएगा? न्यूरोमस्कुलर जंक्शन कहलाएगा, सिंपल सी बात है। अब यहां पर सबसे बड़ा क्वेश्चन ये पूछते हैं, इसमें न्यूरो, हमने बोला था ना ये तो वायर डला है, इसके अंदर जो फ्लो होता है उसकी बात बहुत जरूरी होती है। जो फ्लो होता है ना इसके अंदर वो एसिटाइल कोलिन होता है, वही यहां पर क्या होता है, रिलीज होगा एसिटाइल कोलिन, और ये जाके एन वन रिसेप्टर पे काम करके स्केलेटल मसल्स का क्या कराता है, कॉन्ट्रैक्शन कराता है। तो ये बेसिक हमारा काम होता है सोमेटिक नर्वस सिस्टम का। सोमेटिक नर्वस सिस्टम का पूरा रेगुलेटर किसके पास है? एसिटाइल कोलिन ही है उसका न्यूरो, एक ही तो है उसमें एसिटाइल कोलिन, और वो ज्यादा जगह गए भी नहीं है। ये हमारे स्केलेटल मसल्स में जाते हैं और वहां पे मसल्स से जंक्शन बनाते हैं, उसको बोलते हैं हम लोग न्यूरोमस्कुलर जंक्शन। और ये जो स्पेस होता है इसको हम साइनेप्स भी बोलते हैं, साइनेप्टिक क्लेफ्ट भी बोलते हैं। वहां एसिटाइल कोलिन रिलीज हो जाता है और वो जाके रिसेप्टर्स पे काम करके स्केलेटल मसल्स का कॉन्ट्रैक्शन करता है। ये बेसिक है हमारा सोमेटिक नर्वस सिस्टम का। अब जो दूसरा सिस्टम हमारा आता है पेरिफेरल नर्वस सिस्टम की बात कर रहे हैं हम लोग, ये अब ये तो सीएनएस से बाहर की ओर चले गए, ये यूनिफॉर्मली गया। अब जब दूसरा हमारा सिस्टम आता है, ये हमारा पहला था, दूसरा हमारा होता है ऑटोनॉमिक। Autonomic Nervous System में क्या हुआ, हमारा वायर जो था वो थोड़ा सा छोटा हुआ तो उसमें जंक्शन बन चुका है, ज्वाइंट आ गया है उसमें। ये सीएनएस से निकला वो और यहां पर एक ज्वाइंट बना लेता है इस तरीके से, ये ज्वाइंट बनता है, इसमें क्या बनता है, ज्वाइंट बन जाता है, ये ज्वाइंट बन जाता है, ठीक है ना। ये ज्वाइंट ही एक्चुअल में इसको हम गैंग्लियन बोल देते हैं, ठीक है ना। तो ये जो ज्वाइंट होता है इसको अपन ने क्या बोल दिया, गैंग्लियन बोल दिया। भाई जब इसको गैंग्लियन बोला तो इसके पहले का फाइबर क्या कहलाएगा, ये प्री गैंग्लियानिक फाइबर कहलाएगा, ठीक है ना। ये बिल्कुल सिंपल सी चीजें होती हैं। और ये क्या कहलाएगा, पोस्ट गैंग्लियानिक फाइबर कहलाएगा। बाद का क्या कहलाएगा, पोस्ट गैंग्लियानिक फाइबर कहलाएगा। तो याद रखना इसमें यूनिफॉर्म नहीं जाता, इसमें जंक्शन रहता है। इसमें क्या होता है आपका गैंग्लियन प्रेजेंट होता है। ये जाएगा, हमको पता है कहां रहता है, ये जनरली हार्ट में जा सकता है, ठीक है ना। ये आपके स्मूथ मसल्स में जाएगा, बहुत सारे ऑर्गन्स हो सकते हैं हमारे इंटरनल ग्लैंड्स पे चला जाएगा। और हमारे किस फंक्शन को करेगा, Autonomic Nervous System के काम करेगा। ये ऊपर वाला वॉलेंट्री, ये नीचे वाला इनवॉलेंट्री, ठीक है। अब अगली चीज सोचो, हमने बात की थी Autonomic Nervous System होता है दो टाइप का। अब दो टाइप का होता है तो इनके टाइप के अंदर जाते हैं हम लोग। ये जो सिंपैथेटिक होता है और जो पैरासिम्पैथेटिक होता है उसमें क्या होता है, तो जैसे सिंपैथेटिक जब नर्वस सिस्टम होता है, सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम जो होता है, सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम, इसको लिख लेना एड्रीनर्जिक नर्वस सिस्टम बोलते हैं हम इसको, सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम कहलाता है, इसी को हम लोग बोलते हैं एड्रीनर्जिक नर्वस सिस्टम। तो इसका डायग्राम आप बना लीजिए प्रॉपर, ये एड्रीनर्जिक नर्वस सिस्टम होता है, ठीक है ना, एड्रीनर्जिक नर्वस सिस्टम रहता है, ठीक है। एड्रीनर्जिक नर्वस सिस्टम जो होगा, जब एड्रीनर्जिक नर्वस सिस्टम की जब हम बात करेंगे यहां पर, एड्रीनर्जिक नर्वस सिस्टम जब रहेगा यहां पर, तो जो आपका फाइबर रहेगा इसकी लेंथ बदल जाती है, इसका प्री गैंग्लियोनिक फाइबर छोटा रहेगा और पोस्ट गैंग्लियोनिक फाइबर लॉन्ग रहेगा, बस ये याद रखना आपको। प्री गैंग्लियोनिक स्मॉल रहेगा इसमें और पोस्ट गैंग्लियोनिक क्या रहेगा, लॉन्ग रहेगा। और इसकी सप्लाई कहां होगी, जहां पर हमारे जो बेसिकली नर्व्स होंगे एड्रीनर्जिक सिस्टम के, वहां पर इसकी सप्लाई हो जाती है। जैसे कि वही मैन रहेंगे, हार्ट है हमारा, ठीक है ना, ग्लैंड्स हैं और ब्लड वेसल, बहुत सारे ऑर्गन्स हो सकते हैं, तो यहां पर ये सप्लाई कर देता है, ध्यान रखना आपको, ठीक है ना। यहां पर जाएगा। इसमें सबसे इंपॉर्टेंट चीज है जो फाइव स्टार पॉइंट है, बिल्कुल फाइव स्टार। इसमें क्वेश्चन आता है, एग्जामिनर पूछता है कि एड्रीनर्जिक नर्वस सिस्टम का न्यूरॉन है और उसमें न्यूरोट्रांसमीटर क्या होगा, तो उसका तो हंड्रेड परसेंट आंसर क्या होगा, नॉन एपिनेफ्रिन होगा। यहां पर नॉन एपिनेफ्रिन आएगा और ये अपने रिसेप्टर्स जो होते हैं उसके एड्रीनर्जिक रिसेप्टर्स पे काम करके अपना एक्शन देके काम करता रहता है। ये है। ऐसा क्वेश्चन किसी ने पूछा कि एड्रीनर्जिक नर्वस सिस्टम में न्यूरोट्रांसमीटर क्या होता है, तो हमारा आंसर तो हंड्रेड परसेंट क्या होगा आपका, नॉन एपिनेफ्रिन होगा। लेकिन उन्होंने अपन से क्वेश्चन पूछा कि प्री गैंग्लियोनिक फाइबर में न्यूरोट्रांसमीटर क्या होता है, उन्होंने क्या पूछा आपसे, प्री गैंग्लियोनिक फाइबर का पूछा है। प्री गैंग्लियोनिक फाइबर में कोई भी नर्वस सिस्टम हो, चाहे वो हमारा कोलिनर्जिक हो या एड्रीनर्जिक हो, सब में आपका एसिटाइल कोलिन होता है, ध्यान रखना। पहले वाले सेक्शन में एसिटाइल कोलिन ही रहता है, ध्यान रखें क्लियर, ठीक है। प्री गैंग्लियोनिक फाइबर में एसिटाइल कोलिन ही होता है, चाहे वो आपका एड्रीनर्जिक हो और चाहे वो आपका कोलिनर्जिक हो, ये ध्यान रखना है बिल्कुल। प्री गैंग्लियोनिक फाइबर में एसिटाइल कोलिन ही रहेगा। फिर यहां पर ये जो पोस्ट गैंग्लियोनिक फाइबर रहेगा उसमें आपका नॉन एपिनेफ्रिन रहेगा। तो इसको हमने बोला, इसलिए ये हमारा कैसा हुआ, इसको हम लोगों ने बोल दिया कि ये जो है आपका किस तरीके का हुआ हमारा, ये जो है बेसिकली बोल दिया हमने कि एडिनर्जिक है, ठीक है। अब बनाते हैं हम लोग कोलिनर्जिक वाला। इसमें देखो ये प्री गैंग्लियोनिक फाइबर जो होता है बेटा शॉर्ट होता है और ये पोस्ट गैंग्लियोनिक फाइबर लॉन्ग होता है, ये ध्यान रखना आपको। इसमें प्री गैंग्लियोनिक क्या होता है, शॉर्ट होता है और पोस्ट गैंग्लियोनिक फाइबर लॉन्ग होता है। अब देखो इस डायग्राम के हेल्प से हम कितनी चीजें पढ़ सकते हैं। हमने आपसे पूछा सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम में, आप बताइए गैंग्लियन किसके पास होता है, गैंग्लियन किसके पास होता है, सीएनएस के पास होता है या इफेक्टर के पास होता है। अब रटे पड़े हैं हम लोग कि भाई ये सीएनएस के पास होता है। इस डायग्राम में खुद दिख रहा है आपको, जब ये छोटा है तो ये सीएनएस के पास रहेगा, ठीक है ना।
इसमें कहां रहेगा? इफेक्टर में, इफेक्टर से दूर रहेगा इसमें, ठीक है, सीएनएस के पास है, अवे फ्रॉम द ऑर्गन है। तो याद कर लो। आपको पूछा कि Autonomic Nervous System में गैंग्लियन कहां होता है, तो हमने बोला Autonomic Nervous System में गैंग्लियन कहां होता है? बाहर होता है भाई, सीएनएस में नहीं होता वो। फिर उन्होंने पूछा सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम में बताओ कहां होता है, किसके पास होता है, तो सीएनएस के पास होता है, ऑर्गन के दूर होता है। अब ये लंबा है, ये छोटा है, तो इसके पास आ जाएगा, बस इतना सा है। इसका जस्ट उल्टा होता है हमारा पैरासिम्पैथेटिक में। पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम की बात करोगे आप लोग ना जब, तो यहां पर क्या होगा, देखो कुछ नहीं करना, ये बड़ा नाम है ना, ऐसे याद कर लो, ये बड़ा नाम है ना, बड़ा नाम है ना, तो यहां बड़ा बना दो, बस ये बड़ा वाला बना दो, अच्छा लंबा बना दो यहां पर बेहतरीन इसके कंपैरिजन में। तो ये लंबा बनाया, ये छोटा हो गया, तो इसमें क्लियर हो गया। यहाँ न्यूरोट्रांसमीटर एसिटाइलकोलिन होगा, यहाँ न्यूरोट्रांसमीटर क्या होगा आपका, एसिटाइलकोलिन होगा, और हमारे ऑर्गन्स वही रहेंगे सब जो रहते हैं, हार्ट रहेगा, कुछ भी ऑर्गन्स हो सकते हैं। और यहाँ पर कोलिनर्जिक एक्शंस आएंगे, ऊपर आ रहे थे एडिनर्जिक, यहाँ आएंगे कोलिनर्जिक एक्शंस, ठीक है। तो यहां पर देखो अब ये प्री गैंग्लियोनिक फाइबर जो होता है इसमें लॉन्ग होता है, और कई बार इक्वल भी हो सकते हैं, कई बार वन रेस टू टू भी रहता है, वन रेस टू वन भी हो सकता है। तो ये ध्यान रखना, ये लॉन्ग रहता है इसके कंपैरिजन में। और पोस्ट गैंग्लियोनिक क्या होता है, शॉर्ट होता है। तो अब अगर आपसे कोई पूछता है कोलिनर्जिक में जो होता है आपका गैंग्लियन कहां पर होता है भाई, सीएनएस के पास होता है या सीएनएस के दूर होता है, तो आप आंसर क्या दोगे, वो भाई ऑर्गन के पास रहता है, सीएनएस से दूर रहता है, तो ये बन जाएगा प्री गैंग्लियोनिक लॉन्ग होता है। अब आप भूल गए हो एग्जाम में कब लॉन्ग छोटा, तो उसका भी ट्रिक मैंने बताया कि पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम का स्पेलिंग बड़ा है ना, तो पहले यहां पे लॉन्ग बना लेना है, समझ रहे, ये हो गया। इसमें अब पूछेगा वो प्री गैंग्लियोनिक फाइबर में न्यूरोट्रांसमीटर क्या होता है, तो भाई प्री गैंग्लियोनिक में सभी में क्या होता है, एसिटाइल कोलिन ही होता है, चाहे वो एडिनर्जिक हो चाहे वो आपका कोलिनर्जिक हो, सब में प्री गैंग्लियोनिक फाइबर में क्या रहेगा, एसिटाइल कोलिन रहेगा। और सिंपल पूछेंगे वो पोस्ट गैंग्लियोनिक में, तो हम बता देंगे पोस्ट गैंग्लियोनिक में क्या रहता है, एसिटाइल कोलिन होता है। एडिनर्जिक नर्वस सिस्टम में कुछ पार्ट एक्सेप्शन है, जहां पर क्या होता है पोस्ट गैंग्लियोनिक फाइबर में भी हमारा न्यूरोट्रांसमीटर क्या हो जाता है, एसिटाइल कोलिन हो जाता है। जैसे स्वेट ग्लैंड जो होते हैं हमारे उसमें है, ठीक है ना, स्किन में है और ब्लड वेसल्स में है। जो ब्लड वेसल्स कहां जाती है, स्केलेटल मसल्स में जाती है, वो एक्सेप्शन है, वो बाद में मैं लिखा दूंगा आपको कि जो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम होता है, आपने कभी देखा है जब कोई लड़ता झगड़ता है ना तो उसको स्वेटिंग होने लगती है, उसको स्वेटिंग बढ़ जाता है। क्यों बढ़ता है स्वेटिंग? तो फंक्शन किसका है, कोलिनर्जिक सिस्टम का है ना, तो फिर क्यों बढ़ रहा है इसमें बताइए? एक दूसरे के ये तो अपोजिट काम करते हैं। जब ये भी बढ़ाता है, ये ग्लैंड के सिक्रीशन को ये बढ़ाता है, इसका काम है, उसका काम कम करना है, उसका अपोजिट है। लेकिन फिर भी देखो आप, जब इमरजेंसी कंडीशंस होती हैं, हम एग्जाम देने जाएंगे, नहीं बन रहा पेपर हम पे, तो वहां जब हम बैठेंगे तो जो सिस्टम काम करता है ना वो सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम करता है। जब हम एग्जाम दे के घर आ गए, अच्छा चला गया हमारा, हम बैठे हैं घर से आराम, तो ये आपका कोलिनर्जिक सिस्टम काम करता है। तो उसमें क्यों आता है फिर हमको स्वेटिंग? क्योंकि ये तो कोलिनर्जिक का काम है। तो उसका आंसर क्या देना हमको कि जो स्वेट ग्लैंड होती है वहां पर जो न्यूरोट्रांसमीटर होता है वो पोस्ट गैंग्लियोनिक में भी एसिटाइल कोलिन ही होता है, भले वो एडिनर्जिक न्यूरॉन है, समझ गए, भले वो एडिनर्जिक न्यूरॉन है, लेकिन स्वेट ग्लैंड के केसेस में क्या होता है, वहां पर भी न्यूरोट्रांसमीटर आपका एसिटाइल कोलिन ही होता है, इसलिए वहां पर ऐसा होता है, ठीक है। स्किन में भी वही रहता है, तो इसलिए यहां पर ध्यान रखना है। तो ये चाहो तो आप अलग से बना सकते हो या कहीं पर अभी मैं नोट करा दूंगा आपको। तो क्लियर है इतना बस सब। अब इसमें से देखो बहुत सारी चीजें हैं जो मैं नोट नहीं कराऊंगा, इस डायग्राम का यूज करो आप। देखो आपको डिफरेंस पूछा उन्होंने between the somatic nervous system and autonomic nervous system, तो आप क्या बताएंगे कि सोमेटिक नर्वस सिस्टम का ऑर्गन कौन होता है? स्केलेटल मसल्स होता है। ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम का ऑर्गन कौन होता है? ऑल अदर ऑर्गन्स होते हैं। ये हो गया पहला डिफरेंस। फिर उन्होंने पूछा कि इसमें बताइए, इसमें जो नर्व जो न्यूरॉन्स रहता है उसका जो टर्मिनल रहता है, सेल बॉडी रहती है, वो कहाँ रहता है? सीएनएस के अंदर रहता है, ठीक है। इसमें कहाँ रहता है आपका, जो आपका अगर बात कोई पूछता है कि जो स्नैप्स वगैरह रहते हैं कहाँ रहते हैं इसके, ये जो सीएनएस के अंदर रहते हैं, ठीक है ना। जंक्शन वगैरह सब सीएनएस के अंदर है। इसमें अगर कोई पूछता है कहाँ है, तो हम बताएंगे इसके कहाँ रहते हैं, आउटसाइड the CNS रहते हैं, गैंग्लियन में रहते हैं। जो गैंग्लियन एरिया होता है, जंक्शन एरिया, वहां पर ये रहते हैं, पूरे गैंग्लियन में रहते हैं। ये हो गया डिफरेंस। फिर इन्होंने पूछा नर्व फाइबर, अगर पूछ लिया इन्होंने नर्व फाइबर कैसा होता है, तो कभी आपने पढ़ा होगा कि नर्व फाइबर पर एक कोटिंग होती है, उसको बोलते हैं बेटा हम लोग माइलिन शीथ। तो इसमें पूरा ये माइलिनेटेड रहता है। क्या रहता है हमारा? माइलिनेटेड रहता है। और जो आपका ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम होता है उसमें प्री गैंग्लियोनिक फाइबर तो माइलिनेटेड रहता है, इस पर कोटिंग रहती है, ठीक है ना, क्योंकि ये निकलता ही है सीएनएस से बाहर, तो थोड़ा सा इसको सम्मान दिया जाता है, और जब निकल के दूर चला जाता है तो ये माइलिनेटेड शीथ वगैरह हट जाती है। तो ये पूछ सकते हैं आपसे कि जो प्री गैंग्लियोनिक फाइबर होता है वो माइलिनेटेड होता है, पोस्ट नहीं होता है। इसमें पूरा आपका फाइबर माइलिनेटेड होता है, ठीक है, क्योंकि इसमें प्री पोस्ट तो होता नहीं है, ये आपको ध्यान रखना है। इसमें उन्होंने पूछा कि जंक्शन होता है नहीं होता है, तो ये डिफरेंस है बेसिकली, आपको ध्यान रखना है। इसका इफेक्ट क्या मिलेगा सोमेटिक का, स्केलेटल मसल्स का या तो कॉन्ट्रैक्शन होगा या उसका रिलैक्सेशन होगा, तो पैरालिसिस होगा या कॉन्ट्रैक्शन होगा। इसके इफेक्ट क्या मिलेंगे, हमारी बॉडी में दोनों सिस्टम्स काम करते हैं, सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक। तो अब उनको हम इन दोनों का ही डिफरेंस आपको आगे बताएंगे। तो क्लियर है इतना बताइए, इसमें किसी को कुछ डाउट है? इसके अलावा एक सेक्शन और चलता है, ये आपको जनरली देखें तो एडिनल मेडुला में रहता है। यहां पर क्या होता है, ये यहां से पूरा न्यूरॉन रिलीज होगा, ये आपका यहां पर रहेगा एसिटाइल कोलिन ही रहेगा न्यूरोट्रांसमीटर, और ये सेक्शन जाएगा हमारे एडिनल मेडुला में, और वहां पर रिलीज होगा फिर एपिनेफ्रिन का, जिसको हम लोग न्यूरो हार्मोन बोलते हैं। क्या बोलते हैं उसको हम लोग? न्यूरो हार्मोन बोलते हैं। तो ये बेसिक है नर्वस सिस्टम का, तो क्लियर है ये यहां तक। फिर आगे हम बात करेंगे नेक्स्ट न्यूरॉन के बारे में, ठीक है ना, और न्यूरोमस्कुलर जंक्शन, सिनेप्स, इन सब चीजों के बारे में हम बात करेंगे, ठीक है ना। तो ये इसको बना लो डायग्राम को, हम आपको टेबल नहीं बनवा रहे हैं इसकी डिफरेंस की, क्योंकि ये बना दिया है तो सब कुछ इसमें बहुत सारे पॉइंट्स आपके आपको याद हो जाना चाहिए, ठीक है। क्या क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं सेक्शन से, देखो पहला क्वेश्चन आपको पूछेंगे न्यूरोट्रांसमीटर कहां कौन होता है। सोमेटिक नर्वस सिस्टम में न्यूरोट्रांसमीटर हमारा एसिटाइल कोलिन है, ठीक है ना। इसके बाद Autonomic Nervous System में न्यूरोट्रांसमीटर कौन होता है। अगर उन्होंने हमसे पूछा प्री गैंग्लियोनिक फाइबर में कौन होता है, तो वो कोई भी हो, सब में क्या होगा, एसिटाइल कोलिन होगा। अगर उन्होंने हमसे पूछा है पोस्ट गैंग्लियोनिक फाइबर में, तो हम पूछेंगे कि आप हमें बताइए आप किसका पूछ रहे हैं, सिंपैथेटिक का पूछ रहे हैं ना, तो उसका आंसर क्या होगा, सिंपैथेटिक का आंसर जो होगा वो क्या होगा, नॉन एपिनेफ्रिन होगा। और अगर उन्होंने हमसे पूछा है पैरासिम्पैथेटिक का, तो उसका आंसर क्या होगा, एसिटाइल कोलिन होगा, ठीक है। उसका क्या होगा, एसिटाइल कोलिन होगा, ठीक है। वही रिपीट ही कर रहा हूं मैं पूरा आपको। पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम है, सिंपैथेटिक नर्वस सिस्टम का मैंने एक्सेप्शन बताया कि उसमें पोस्ट गैंग्लियोनिक फाइबर में क्या होता है एक्सेप्शन में, पोस्ट गैंग्लियोनिक फाइबर में क्या होता है एक्सेप्शन में, उसमें याद रखना स्वेट ग्लैंड और स्किन में एक्सेप्शन होता है। और हमने उसका प्रैक्टिकली भी बताया आपको कि जब इमरजेंसी कंडीशंस होती है तो स्वेटिंग क्या हो जाती है, बढ़ जाती है, जबकि स्वेटिंग बढ़ाना तो नेचुरली किसका काम है, कोलिनर्जिक सिस्टम का काम है, ठीक है। तो उसको पूरा टॉपिक आगे पढ़ना है, अभी तो ये शुरुआत है, तो इसलिए इसको आप ये ना सोचो कि यहां मैंने कम बताया, भाई यहां मैंने कुछ नहीं बताया आपको, आगे पूरा बताऊंगा। ये पूरा एक्सप्लोर होना है, ये चीजें जो है ना यहां से यहां की ओर जा रहे हैं ना हम, और यहां ये बढ़ती चली जाएंगी, इसको डिटेल में पढ़ते चले जाएंगे हम लोग। ये चीजें बढ़ना है, यहां जाओगे और ये चीजें हम बढ़ते चले जाएंगे, इस ओर हम बढ़ जाएंगे, क्योंकि यहाँ एक्शंस है, और एक्शंस की तो आज क्या होती है, जो एक्शन देता है उसी की तो वैल्यू है। तो आगे हम बढ़ेंगे तो पूरा ये डिटेल होता जाएगा। अभी इधर का तो समझ लो ये क्या चीज है, इतना समझ लो, उस चीज को भूलो आप, उसका कोई नहीं है मतलब अभी, ठीक है, उसको पूरा फिर से पढ़ना है अपन को। तो ये हो गया। अब हम बात करेंगे न्यूरॉन्स की। अब हम किसकी बात करेंगे, न्यूरॉन्स की बात करेंगे। न्यूरॉन जो होता है हमारा सबसे क्या होती है, स्मॉलेस्ट यूनिट होती है नर्वस सिस्टम की, ठीक है ना। और उस न्यूरॉन की अगर हम स्ट्रक्चर की बात करें कि न्यूरॉन का जो स्ट्रक्चर होता है वो कैसा होता है, न्यूरॉन का स्ट्रक्चर, तो न्यूरॉन अगर आपने देखा हो कभी तो ऐसा स्ट्रक्चर बना हुआ रहता है, ठीक है। यहां पर इस तरीके से रहता है, ये आउटग्रोथ लगी रहती है। ये जो रहता है बेसिकली इस पार्ट को हम लोग क्या बोलते हैं, सेल बॉडी बोलते हैं। क्या बोलते हैं, सेल बॉडी। इस पार्ट को हम लोग एक्सॉन बोलते हैं, ठीक है ना। और ये आपका टर्मिनल पार्ट कहलाता है। टर्मिनल पार्ट या तो वो नेक्स्ट न्यूरॉन से अटैच हो सकता है, अगर वो ऐसा डायग्राम बना रहता है तो ये इंडिकेट करता है कि ये न्यूरॉन न्यूरॉन से अटैच है। इस रीजन को हम लोग क्या बोलते हैं, गैंग्लियन बोलते हैं, ठीक है। ये सेल बॉडी है, ये गैंग्लियन है, फिर अगला न्यूरॉन आ गया। आखिर में आपको जाके ऑर्गन से तो जुड़ना ही पड़ेगा। जब ऑर्गन से वो जुड़ जाता है तो उसी को क्या बोलते हैं, न्यूरोमस्कुलर जंक्शन बोलते हैं या साइनेप्स बोल देते हैं हम लोग, ठीक है ना। तो मेन चीज यही होती है, इस तरीके का डायग्राम रहता है, ये ऑर्गन्स रहता है। ऑर्गन्स देखो, हमने पहली क्लास में आपको बताया था बेटा, कोई भी चीज का अस्तित्व तभी है जब उसका टारगेट होगा। तो हर न्यूरोट्रांसमीटर का रिसेप्टर टारगेट होता है। तो जो पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन होती है, देखो ये है आपका साइनेप्स, अच्छे से समझ लेना इसको एक बार में।
ये आपका क्या है, साइनेप्स है, साइनेप्टिक क्लेफ्ट बोलते हैं ना इसको हम, ये साइनेप्स है आपका, ठीक है। ये साइनेप्स है, यहां लिख देता हूं, स्पेलिंग अगर नहीं दिख रही है, ये साइनेप्स होता है। साइनेप्स के पहले की मेम्ब्रेन क्या कहलाएगी, प्री साइनेप्टिक मेम्ब्रेन कहलाएगी। ये वाली मेम्ब्रेन क्या कहलाएगी, पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन कहलाएगी, समझ रहे? तो जो न्यूरोट्रांसमीटर है, कोई भी न्यूरोट्रांसमीटर हो आपका, यहां अगर हम इसके अंदर की बात, बात करते हैं तो ये जो लेयर होती है इसको हम लोग एक्सॉन बोलते हैं। इसमें बीच बीच में क्या होता है, माइलिन शीथ रहती है, लेकिन बीच में यहाँ पर ओपन रहती है, तो इसको हम लोग नोड ऑफ रेनवियर बोलते हैं। क्या बोलते हैं, नोड ऑफ रेनवियर बोलते हैं। इसके अंदर जो होता है, यहां पर जो ट्रांसफर होता है वो कोई केमिकल ट्रांसफर नहीं होता। यहां पर जो इलेक्ट्रिकल इंपल्स ट्रांसफर होते हैं, पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव नेगेटिव, ये इंपल्स के फॉर्म में चलता रहता है, पॉजिटिव नेगेटिव पॉजिटिव पॉजिटिव, ये एक्शन पोटेंशियल कहलाता है। हमने आपको फिजिक्स पढ़ाए थे एक्शन पोटेंशियल के, जीरो से होते हैं, जीरो वन टू थ्री, ये बताए थे आपको, याद करो जब आयन चैनल बताया था, डीपोलराइजेशन रिपोलराइजेशन, थोड़ा सा याद करो। तो ये यहां पर वही चीज होती है। यहां पर जैसे ये यहां पहुंचता है ना, तो कैल्शियम आयन की एंट्री होती है। क्या होती है, कैल्शियम आयन। तो यहाँ क्या होता है, जो बना हुआ हमारा न्यूरोट्रांसमीटर होता है, ये साइनेप्टिक वेसिकल्स में यहाँ पे स्टोर रहता है। क्या रहता है, वेसिकल्स में अच्छा भरा हुआ रहता है, जरूरत के टाइम पर ये रिलीज होता है, ये भरा रहता है। तो जैसे एक्शन पोटेंशियल टर्मिनल पार्ट पर पहुंचता है ना पॉजिटिव चार्ज, तो कैल्शियम आयन की एंट्री होती है। कैल्शियम आते हैं अंदर और वेसिकल से बोलते हैं यार तुम लोग एक काम करो, इनकी वेसिकल्स मेम्ब्रेन होती है फ्यूज, ये चेंज होता है और ये फ्यूज कर जाती है। किससे, किससे फ्यूज करेंगी भाई, पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन से कि प्री साइनेप्टिक से? तो ये आपका प्री साइनेप्टिक से फ्यूज कर जाती है। प्री साइनेप्टिक से जैसे ही फ्यूज हुई तो यहां पर बाहर की ओर जा रहा है, तो इसको क्या बोलोगे, एक्सोसाइटोसिस बोलेंगे हम लोग। यहाँ न्यूरोट्रांसमीटर भाई साहब आ जाते हैं बाहर, यहाँ पे अपने वर्किंग प्लेस पर आ जाते हैं और वो अपनी सीट पे बैठ के काम करने लगते हैं, रिसेप्टर्स पर जाते हैं, अपना काम देने लगते हैं और हमारी बॉडी में एक्शंस आने लगते हैं। जो भी न्यूरोट्रांसमीटर है, जो भी सिस्टम है, ये मैं कॉमन डायग्राम बता रहा हूं आपको, बिल्कुल किसी के लिए भी आप ये फॉलो कर सकते हैं, ठीक है। न्यूरोट्रांसमीटर जब काम करने लगेगा तो काम करते करते वो थक भी जाएगा, तो उसका फिर क्या होगा, टर्मिनेशन भी किया जाएगा। टर्मिनेशन के ऑप्शन ये हो सकते हैं कि भाई आप न्यूरॉन के अंदर फिर से वापस चले जाओ और जाके वेसिकल्स के अंदर फिर से क्या हो जाओ, स्टोर हो जाओ, ठीक है ना। जब जरूरत द्वारा पड़ेगी तो आपको फिर से बुला लिया जाएगा और आप काम करने लगना। और कई बार क्या होता है, कुछ न्यूरोट्रांसमीटर्स जो होते हैं हमारे नेगेटिविटी के Contact में आ जाता है और वो एंजाइम के Contact में आ जाता है। यहाँ पर कुछ एंजाइम होते हैं साइनेप्टिक क्लेफ्ट में, एंजाइम के Contact में आता है और एंजाइम उनको क्या कर देता है, न्यूरोट्रांसमीटर को डिग्रेड कर देता है और वो फिर न्यूरोट्रांसमीटर हमारा लॉस हो जाता है और यूरिन में क्या होता रहता है, एक्सक्रीट आउट होता रहता है। तो ये कंडीशंस होती हैं। तो ये जो पूरा डायग्राम बनाया है मैंने, इसी को तो बोलते हैं न्यूरो ह्यूमरल ट्रांसमिशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको हम, न्यूरो ह्यूमरल ट्रांसमिशन कहलाता है। ये जो डायग्राम बना है आपके सामने, यही होता है neuro humoral transmission. Neuro humoral transmission मतलब होता है सिग्नल का आपके न्यूरॉन से कहां तक पहुंच जाना, मसल्स तक पहुंच जाना क्या कहलाता है? न्यूरोह्यूमरल ट्रांसमिशन होता है। न्यूरोह्यूमरल ट्रांसमिशन में दो चीजें बहुत महत्वपूर्ण होती हैं। पहला होता है इंपल्स का कंडक्शन, और ये जो पार्ट होता है ये कहलाता है न्यूरोट्रांसमिशन। तो इंपल्स का कंडक्शन हुआ है ना पहले एक्सॉन में, फिर यहां पर क्या हुआ है? न्यूरोट्रांसमिशन हुआ है। तो न्यूरोट्रांसमिशन और जो इंपल्स का कंडक्शन होता है उन्हीं दोनों को तो मिला के बोलते हैं हम लोग न्यूरोह्यूमरल ट्रांसमिशन बोलते हैं। उसी न्यूरोह्यूमरल ट्रांसमिशन से हमारे सब काम होते हैं। जो हम आपके सामने हैंड चला रहे हैं, स्केलेटल मसल्स हमारी काम कर रही है, तो इसको कौन करा रहा है? वही पहला वाला न्यूरॉन करा रहा है ना, एसिटाइल कोलिन वाला। तो यहीं से तो वो रिलीज हो रहा है इस तरीके से। ये माइक्रो सेकेंड्स में काम होते हैं, ऐसा नहीं जितना स्लो अपन लोग पढ़ रहे हैं उतना स्लो होता है, बहुत जल्दी जल्दी होती है चीजें, ठीक है। तो इसको समझो, पहले न्यूरॉन को समझो। न्यूरॉन के अगर कोई आपसे पार्ट्स पूछता है तो ये सेल बॉडी है, और ये जो आपकी ब्रांचिंग्स होती है उनको हम लोग क्या बोलते हैं? डेंड्राइट बोलते हैं। ये कहलाते हैं हमारे डेंड्राइट, ठीक है ना। ये जो पार्ट होता है उसको हम लोग एक्सॉन्स बोलते हैं। ये वाला पार्ट हमारा टर्मिनल पार्ट्स कहलाता है, और इसके अंदर जो वेसिकल्स होती है उनको हम बोलते हैं साइनेप्टिक वेसिकल्स, ठीक है ना। इनको क्या बोलते हैं? साइनेप्टिक वेसिकल्स बोलते हैं हम लोग। और बस इसके बाद का जो पार्ट होता है उसको साइनेप्स बोलते हैं। ये ऑर्गन है, इफेक्टर ऑर्गन है, उस पर क्या प्रेजेंट है? रिसेप्टर्स प्रेजेंट हैं, जो किसका इंतजार कर रहे हैं? न्यूरोट्रांसमीटर का इंतजार कर रहे हैं कि ये रिलीज होके आ जाए और हम पे काम करे और हमारा एक्शन आने लगे। हम सभी की बॉडी में, हर बॉडी में हमारे न्यूरोट्रांसमीटर है। हमारा डोपामिनर्जिक न्यूरॉन हो तो उसमें डोपामीन है, कोलिनर्जिक न्यूरॉन होगा तो उसमें एसिटाइल कोलिन है, एडिनर्जिक न्यूरॉन होगा तो क्या है उसमें? नॉरएपिनेफ्रिन है, और अगर सोमेटिक न्यूरॉन है तो उसमें एसिटाइल कोलिन है। तो सब में न्यूरोट्रांसमीटर होता है और उसका यही होना है। सबसे पहला स्टेप जो होता है न्यूरोट्रांसमीटर का, वो न्यूरोट्रांसमीटर का सिंथेसिस होगा, वो हमारी बॉडी में बनेगा। दूसरा उसका क्या होगा? वो स्टोर होगा। कहां पर होगा? वेसिकल्स में स्टोर होगा। तीसरा स्टेप उसका क्या होगा? एक्सोसाइटोसिस से वो रिलीज होगा। चौथा स्टेप क्या होगा उसका, जिसके लिए उसका बना है वो वो अपने रिसेप्टर्स पे काम करेगा, अपना एक्शंस देगा, जिसके कारण उसकी पहचान है। और फिर उसके बाद जब वो एक्शन दे लेगा तो टर्मिनेशन होगा। पांचवें स्टेप में क्या होगा? उसका टर्मिनेशन होगा। टर्मिनेशन के दौरान हमारे कुछ न्यूरोट्रांसमीटर अंदर चले जाते हैं वापस, और कुछ पार्ट उसका एंजाइम के कांटेक्ट में आ जाता है तो वो डिग्रेड हो जाता है यहां पर। तो यही पूरा कहलाता है हमारा न्यूरोह्यूमरल ट्रांसमिशन कहलाता है। तो आपको क्या क्वेश्चन पूछ सकते हैं, स्टेप्स पूछ लेंगे वो आपसे कि करेक्ट स्टेप बताओ। तो सबसे पहले क्या होता है? न्यूरोट्रांसमीटर का सिंथेसिस होता है। दूसरा स्टेप क्या होता है? उसका स्टोर होता है, जैसा हमारी लाइफ में हो रहा है सेम। हमारा पहले क्या हुआ, जन्म हुआ है, तो ये सिंथेसिस हो गया न्यूरोट्रांसमीटर का। फिर हम अपने घर में रहते हैं तो ये स्टोर है हमारा, स्टोर है, हम घर में रहते हैं। फिर हम बाहर भी जाते हैं रोड पे, रोड पे जाने के बाद हम ऑफिस जा रहे हैं, ऑफिस में हम लोग अपना काम कर रहे हैं, शाम को हम लोग घर भी वापस आ रहे हैं। तो यही न्यूरोट्रांसमीटर कर रहा है, वो ही कर रहा है, वो दिन में कई बार कर रहा है ये चीज, समझ गए। तो पहला स्टेप क्या होता है न्यूरोट्रांसमीटर न्यूरोट्रांसमिशन का, न्यूरोट्रांसमीटर का सिंथेसिस, ठीक है। दूसरा स्टेप क्या होता है, जब बना लिया है तो उसको रखना भी पड़ेगा, तो दूसरा स्टेप क्या होता है, स्टोरेज होता है। इंपल्स कंडक्शन भी बताएंगे, दो मिनट रुको, अभी न्यूरोट्रांसमिशन चल रहा है केवल। ये इधर हुआ सिंथेसिस, ये स्टोर हो गया, फिर इसके बाद क्या होगा, ये रिलीज हो जाएगा यहां पर तीसरे स्टेप में। चौथे स्टेप में क्या होता है, action on the post synaptic membrane. पांचवें स्टेप में होता है उसका टर्मिनेशन। तो ये पूरा जो पार्ट बताया मैंने, ये कहलाता है न्यूरोट्रांसमिशन, ठीक है। ये न्यूरोट्रांसमिशन है, न्यूरोट्रांसमीटर का ट्रांसमिशन ही तो न्यूरोट्रांसमिशन है। अब आता है, हमने बोला न्यूरो ह्यूमरल ट्रांसमिशन में दो चीजें होती हैं, इंपल्स कंडक्शन भी तो होता है। इंपल्स कंडक्शन, इंपल्स मतलब इलेक्ट्रिकल चार्ज और कंडक्शन का मतलब होता है ट्रांसफर। तो जो हमारा एक्सॉन होता है, यहां पर जो इलेक्ट्रिकल चेंजेस होते हैं मेम्ब्रेन में, यहां पर पहले रहेगा plus twenty two, plus twenty two milli volt रहेगा, फिर माइनस नाइनटी आएगा, माइनस सेवेंटी नाइनटी रहता है, ये अल्टरनेट चलता रहता है। और जब ये कहां पहुंचेगा, टर्मिनल पार्ट पे पॉजिटिव चार्ज स्ट्राइक करता है, तो ये जो पूरी तैयारी की है न्यूरोट्रांसमीटर ने, उसको यहां पे मिलता है फोर्स, तो वो करता है मेम्ब्रेन फ्यूज हो जाती है, किससे, प्रीसाइनेप्टिक मेम्ब्रेन से, और एक्सोसाइटोसिस से क्या होता है, रिलीज होता है। इंपल्स कंडक्शन में वही याद कर लो जो मैंने आयन चैनल के टाइम पे पढ़ाए थे। इंपल्स कंडक्शन का मतलब होता है एक्शन पोटेंशियल का जनरेशन, उसमें डिपोलराइजेशन फेज होती है, रिपोलराइजेशन फेज होती है, रेस्टिंग मेम्ब्रेन होता है, फिर डिपोलराइजेशन, फिर रिपोलराइजेशन, पूरी मैंने पूरी चारों फेजेस आपको बताई थी। फेज जीरो होती है, फेज वन होती है, फेज टू होती है, फेज थ्री और रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल फेज होती है। तो वही पूरा यहां पर फॉलो होता है इस सेक्शन में, तो उसी को बोलते हैं हम लोग इंपल्स कंडक्शन बोलते हैं। क्या बोलते हैं हम उसको, इंपल्स कंडक्शन। तो क्लियर है इतना। अब इसको मैं लिखा देता हूं आपको, बताइए किस चीज, बताइए, कुछ डाउट हो तो पूछ लीजिए, बाकी फिर हम आपको लिखा देते हैं। ये बिल्कुल बेसिक डायग्राम है, हर चैप्टर में आपका यूज होने वाला है। आप पढ़ोगे कोलिनर्जिक ट्रांसमिशन तो क्या लिख देंगे हम लोग यहाँ, एसिटाइल कोलिन लिख देंगे सब जगह। हमने पढ़ाया आपको एडिनर्जिक ट्रांसमिशन तो लिख देंगे आपको क्या यहाँ पर नॉरएपिनेफ्रिन लिख देंगे। हमने आपको पढ़ाया यहाँ पर डोपामिनर्जिक ट्रांसमिशन तो हम डोपामिन नाम लिख देंगे। हम पढ़ेंगे गाबानर्जिक ट्रांसमिशन तो गाबा का नाम लिख देंगे। साम काम यही होना है, इसके अलावा और कुछ नहीं हो सकता। जो न्यूरॉन रहेगा उसका नाम आएगा। फोर्थ स्टेज जो होती है बेटा, action on the post synaptic membrane, जिसके लिए बना है ये न्यूरोट्रांसमीटर काय के लिए बना है, इतना सब वो काय के लिए रहा है कि वो अपने रिसेप्टर्स पे जाए और अपना काम करे। मान लो कोलिनर्जिक सिस्टम का न्यूरोट्रांसमीटर है तो कोलिनर्जिक रिसेप्टर्स पे जाके काम करे, वो कोलिनर्जिक एक्शन दे, तो मेन काम उसका होता है रिसेप्टर्स पे काम करना। यहां होते हैं पोस्ट साइनेप्टिक मेम्ब्रेन कहलाती है, इसी पर हमारे रिसेप्टर्स होते हैं और इसी पर न्यूरोट्रांसमीटर काम करता है। समझ गए? जब वो काम कर लेता है और थक जाएगा तो वो वापस भी जाएगा, उसका टर्मिनेशन भी होता है। टर्मिनेशन के तरीके अलग अलग हो सकते हैं, वो डिपेंड करते हैं न्यूरोट्रांसमीटर पे। कुछ न्यूरोट्रांसमीटर फ्रेश चले जाते हैं अंदर वापस, तो कुछ क्या होते हैं डिग्रेड होके कुछ पार्ट उनका अंदर जाता है और एंजाइम के कांटेक्ट में आ जाते हैं। मान लो यहां से काम करके निकला और ये पूरा वापस ना जाके यहाँ क्या हो गया, थोड़ी देर के लिए घूमने फिरने लगा और घूमने फिरने लगा और उसको कुछ नेगेटिव लोग मिले, एंजाइम मिल गया उसको, ठीक है, और एंजाइम ने क्या किया, उसको नहीं पता न्यूरोट्रांसमीटर को कि ये एंजाइम हमी को तो निपटा देगा, तो वो एंजाइम इसको क्या कर देता है, डिग्रेड करता है और यूरिन में क्या हो जाता है, एक्सक्रीट आउट हो जाता है। तो कभी भी न्यूरोट्रांसमीटर के कोई स्टेप के सीक्वेंस आपसे पूछे न्यूरो ट्रांसमिशन का। तो पहला होता है सिंथेसिस ऑफ न्यूरोट्रांसमीटर, दूसरा होता है स्टोरेज, तीसरा होता है उसका रिलीज, और फोर्थ होता है action on the postsynaptic membrane, और फिफ्थ होता है टर्मिनेशन। पूरे लिखा देता हूं मैं अभी, तो ये डायग्राम बना लो आप, फिर मैं उसको लिखा देता हूं। क्लियर है? बताइए कुछ इसमें दिक्कत? चलो अब आप लिखें न्यूरोह्यूमरल ट्रांसमिशन, हेडिंग में लिख लो neurohumoral transmission, neurohumoral transmission, neurohumoral transmission. Reuptake कौन से एंजाइम के थ्रू होता है सर? रीअपटेक एंजाइम के थ्रू नहीं होता, ये ट्रांसपोर्टर होता है। आप याद करो चार टारगेट पढ़ाए थे, यहाँ ट्रांसपोर्टर होता है, उसको हम बोलते हैं न्यूरोनल रीअपटेक बोलते हैं, रीअपटेक कहलाता है। यहाँ ट्रांसपोर्टर होता है, ये ट्रांसपोर्टर होता है प्री साइनेप्टिक मेम्ब्रेन पे। एंजाइम तो यहाँ रहते हैं साइनेप्टिक लेवल में जो डिग्रेड करते हैं, ठीक है ना। एंजाइम का नाम हम तब पढ़ेंगे जब हम कोई एक नाम बात करेंगे। अभी हम एक केवल डमी पढ़ रहे हैं, डेमो चल रहा है ये हमारा, इसमें हम कुछ नहीं बोल सकते, ठीक है ना। जब अगर हम बात करने लगे, आप हमसे पूछोगे नॉन एपिनेफ्रिन का क्या एंजाइम है, एसिटाइलकोलिन का क्या है, डोपामीन का क्या है, तो फिर पूरा परफेक्ट वहां पे आ जाएगा वो हमारा। अभी केवल हमारा एक आउटलाइन चल रहा है, केवल जो हम पढ़ रहे हैं किसमें, बेसिकली अभी इकोलॉजी नहीं पढ़ रहे हैं हम लोग, यह पढ़ रहे हैं एपीएचई, ठीक है। अब यहां पे लिखे सबसे पहले नंबर पर न्यूरोह्यूमरल ट्रांसमिशन क्या होता है। न्यूरोह्यूमरल ट्रांसमिशन में लिखें transfer of neurohumoral transmission, heading लिख लेना और वहां लिखना। अब ये डायग्राम आपके दिमाग में रहना चाहिए क्योंकि मैं इसी को लिखाऊंगा पूरा, इसी डायग्राम को ही लिखाएंगे हम आपको पूरा। तो लिखो सबसे पहले न्यूरोह्यूमरल ट्रांसमिशन, ठीक है ना। Nerve trans message transfer from nerve, message transfer from nerve, message transfer from synapse and synapse and neuromuscular junction, उसको बोलते हैं, ठीक है। इसको ऐसा लिख सकते हैं हम लोग, इसमें दो स्टेजेस होती हैं इसकी। पहला होता है इसका इंपल्स कंडक्शन होता है और दूसरा पार्ट जो होता है साथ में चलता है उसको बोलते हैं न्यूरोट्रांसमिशन। न्यूरो, ये न्यूरोट्रांसमिशन है, इसको क्या बोलेंगे, this is neurotransmission and this is impulse conduction, ठीक है। ये दोनों ही जब हो जाते हैं तो वो न्यूरॉन पूरा पार कर जाता है, ठीक है। इसको बात करें अगर हम, ये जो होता है हमारा इलेक्ट्रिकल फॉर्म रहता है इसमें, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, इंपल्स बोलते हैं। और ये कहां पर होता है, अक्रॉस एक्सोन, ठीक है ना, अक्रॉस द एक्सोन होता है इंपल्स कंडक्शन, ठीक है। इसकी अगर हम बात करते हैं, इसकी स्टेजेस जो होती हैं, इसमें एक्चुअल में बात ये होती है एक्शन पोटेंशियल का जनरेशन होता है। एक्शन पोटेंशियल की वैल्यू कितनी होती है हमारी, प्लस ट्वेंटी टू मिली वोल्ट होती है, ठीक है। ये इस तरीके से मेम्ब्रेन में ट्रांसफर होता है। यहाँ पर पहले नेगेटिव होगा, फिर पॉजिटिव होगा, फिर नेगेटिव, फिर पॉजिटिव, फिर नेगेटिव, फिर से पॉजिटिव, फिर से नेगेटिव और फिर से पॉजिटिव, अल्टरनेट ये ट्रांसफर होता रहता है, ठीक है। इसकी स्टेजेस होती हैं, एक्शन पोटेंशियल की फेजेस होती हैं, वो होता है बेटा फेज जीरो होती है, फेज वन होती है, फेज टू होती है, फेज थ्री होती है और फेज रेस्टिंग मेम्ब्रेन पोटेंशियल होती है। ऐसी टोटल पांच फेजेस होती हैं। ये ये पूरी पांच फेजेस बेटा हम आपको पढ़ा चुके हैं, ठीक है। याद करो, पढ़ा है कि नहीं पढ़ा है बताओ आप लोग, पढ़ा है कहीं कि नहीं पढ़ा इसको आज तक, पढ़ा है या नहीं पढ़ा है जल्दी बताओ। सब बताया था मैंने, फेज जीरो कब होता है, फेज वन टू थ्री कब होता है, पढ़ाया है हमने कि नहीं पढ़ाया, बताओ जल्दी से आप लोग, कौन सी क्लास में पढ़ा है हम लोगों ने, बताएं जल्दी से, क्योंकि ये, ये नहीं पढ़ाएंगे, ये पढ़ चुके हैं हम ऑलरेडी, इसको पढ़ना है हमारे लिए न्यूरोट्रांसमिशन को, ठीक है, पढ़ चुके हैं तो उसमें कोई मतलब नहीं है, सब बता चुका हूं मैं प्रॉपर। अब आता है न्यूरोट्रांसमिशन के स्टेप। तो देखो इसका पहला स्टेप होता है न्यूरोट्रांसमिशन का सिंथेसिस होता है, ठीक है। अब सिंथेसिस में हम लोग क्या लिखेंगे, होता है तो होता है सिंथेसिस। न्यूरोट्रांसमीटर का क्या होता है, स्टोर होता है, स्टोरेज होता है। स्टोरेज में लिख सकते हैं भाई, स्टोर कहाँ होता है, साइनेप्टिक वेसिकल्स में होता है स्टोर। कई बार इसके साथ कोई केमिकल वगैरह स्टोर हो जाता है तो उसको हम लोग को ट्रांसमीटर बोलते हैं, को ट्रांसमीटर बोलते हैं। जैसा को वर्कर रहता है, वर्कर की मदद करता है, ऐसे को ट्रांसमीटर इसके साथ स्टोर हो जाता है, तो उसको हम लोग को ट्रांसमीटर बोलते हैं, ठीक है। अब जब स्टोर हो गया तो तीसरे नंबर पे क्या होता है, न्यूरोट्रांसमीटर का रिलीज होता है, ये स्टेप होता है। चौथे नंबर पे क्या होता है उसका, action on post synaptic membrane. Post synaptic membrane पे क्या होता है भाई, वहां पर रिसेप्टर होता है। अब कौन सा रिसेप्टर होता है ये तब पता चलेगा जब हम न्यूरोट्रांसमीटर की बात करेंगे कि कौन सा है, ठीक है, ये हो गया। फिर आता है फिफ्थ नंबर का, लास्ट में हमारा होता है टर्मिनेशन, उसको हमको रोकना है, टर्मिनेशन स्टेप रहता है, ठीक है, टर्मिनेशन स्टेप रहता है, टर्मिनेशन स्टेप, टर्मिनेशन स्टेप होता है। क्या होता है, टर्मिनेशन स्टेप होता है। तो टर्मिनेशन स्टेप मतलब न्यूरोट्रांसमीटर का टर्मिनेशन मतलब उसको पकड़ नहीं लेंगे हम लोग कि पकड़ लेंगे उसको, पकड़ा नहीं जाता भाई वो। वहां वहां क्या होता है, ये जो साइनेप्टिक क्लेफ्ट होता है, यहाँ न्यूरोट्रांसमीटर काम क्यों करता था, क्योंकि इसका कंसंट्रेशन ज्यादा था। अब उसको रोकना है तो हम कुछ करके यहाँ कंसंट्रेशन कम करेंगे, कुछ भी करके, या तो उसको वापस अंदर बोझ देंगे या एंजाइम से डिग्रेड कराएंगे। तो टर्मिनेशन में क्या होता है, नॉन जो न्यूरोट्रांसमीटर होता है यहाँ पर, उसका कंसंट्रेशन क्या हो जाता है, कम हो जाता है, तो वो रिसेप्टर पे नहीं कर पाता है काम। अब वो कंसंट्रेशन कैसे कम होता है, या तो वो न्यूरॉन के अंदर वापस चला जाएगा, ठीक है, वापस चला जाएगा या फिर वो एंजाइम से डिग्रेड हो जाएगा। तो ये हो सकता है, ये सब चीजें होती हैं और ये हर टॉपिक में आपको मिलना है। तो अब इनको बेटा एक बार पढ़ लो आज अच्छे से, अब बार बार नहीं पढ़ाएंगे हम आपको, ठीक है, हम आपको जल्दी जल्दी पढ़ाएंगे। अब आगे की जो टॉपिक आएंगे, अभी तो आराम से चल रहा है, आगे फिर आपको हमें हमारा आपको जैसे आज आप लोगों ने सपोर्ट कर दिया हमारा कि सर आपने पढ़ा दिया है ये, तो मतलब ये जिन लोगों ने आज ही क्लास ज्वाइन की है तो वो थोड़ा सा इंतजार करें, वो सीरियल मैनर में क्लासेस अटेंड करते रहे। जो आपकी मतलब स्टार्टिंग की क्लासेस होती हैं उनको कवर करो आप, क्योंकि आपने थोड़े से दिन लेट ज्वाइन किया है तो आप थोड़ा सा उनको कवर कर लें तो ठीक रहेगा, क्योंकि रोज एक दो स्टूडेंट तो ज्वाइन करते हैं तो वो क्या होता है लेट होते जाते हैं। अब वो लेट होते जाते हैं, अब जो भी रीजंस रहता है, इनको इन्फॉर्मेशन बाद में मिली या उन्हें डिसीजन बाद में लिया, क्योंकि लोग भाई ये सोचते रहते हैं हमेशा हम कल से करेंगे, और जो कल से करने वाला कॉन्सेप्ट होता है ये सबसे खराब होता है, इसी के कारण हम कुछ नहीं कर पाते। जिसने ये सोचा ना कि कल से याद कर लेंगे, कल से नोट्स बना लेंगे, कल से हम पढ़ना शुरू करेंगे, समझ रहे हैं, ये नहीं होना चाहिए। कल से एक आप फिक्स शेड्यूल बनाओ अपना, भले आप मान लो जॉब करते हो या आप बिजी हो तो तीन घंटे पढ़ो, आप दो घंटे पढ़ो, लेकिन एक फिक्स शेड्यूल बनाओ कि भाई इस टाइम हमें पढ़ना है। ऐसा नहीं करना मन से कभी भी हमने तीन घंटे पढ़ लिया, कभी तीस मिनट पढ़ा, ये नहीं होना चाहिए। एक शेड्यूल बनाओ प्रॉपर। अगर आप प्रॉपर शेड्यूल बनाएंगे ना तो आपको दिक्कत नहीं होगी, भले कम पढ़ो आप, लेकिन एक शेड्यूल बना के पढ़ाई करो। एक शेड्यूल बना के पढ़ोगे ना तो उससे बेनिफिट होगा आपको। एक शेड्यूल बनाइए आप और फिर स्टडी कीजिए। एक शेड्यूल बनाओ और प्रॉपर स्टडी करो, शेड्यूल बनाओ प्रॉपर स्टडी करो, तो आपको क्या होगा, उससे बेनिफिट मिलेगा। शेड्यूल बना के पढ़ोगे ना तो आपको उसका फायदा मिलेगा। और अगर आप नॉन शेड्यूल से चलोगे कि कभी यूट्यूब से पढ़ लिया, कभी हमारी क्लास देख ली, और कभी आपने मान लो ऐप पे क्लास अटेंड कर ली, कभी और कोई क्लास अटेंड कर ली, तो कई बार क्या होता है इन सब चीजों से बैलेंस नहीं बनता। अगर आप ऑनलाइन पढ़ते हैं, यूट्यूब से पढ़ रहे हैं, तो यूट्यूब रजिस्टर बना लो, उस पर लिख दो एक नाम, यूट्यूब रजिस्टर है हमारा, और उस पर जो भी चीजें मिलती हैं उनको नोट करते जाओ। अगर आप नहीं करते हो तो दिक्कत होगी, ठीक है। ये हो गया। अब हम बात करेंगे एक एक चीज की। यहां पर हमने पढ़ा इंपल्स कंडक्शन, ठीक है। इंपल्स कंडक्शन तो हम आपको पढ़ा चुके हैं। अब लेकिन इसमें कुछ टॉक्सिन्स होते हैं, जो टॉक्सिन्स होते हैं वो हमारे इंपल्स कंडक्शन को इनहिबिट करते हैं। इंपल्स कंडक्शन को इनहिबिट, इंपल्स कंडक्शन की अगर बात करें तो इसका मेन रीजन क्या होता है, सोडियम चैनल जो होते हैं वो ओपन होते हैं, इसलिए क्या होता है, एक्शन पोटेंशियल जनरेशन होता है। तो अगर मान लो कोई ऐसा टॉक्सिन है जो सोडियम चैनल को ब्लॉक कर देगा, क्या करेगा, अगर कोई ऐसा टॉक्सिन है जो सोडियम चैनल को क्या कर देगा, ब्लॉक कर देगा, ठीक है ना, तो यहां पर क्या होगा आपका, उस कंडीशन में हमारा क्या हो जाएगा, ब्लॉक हो जाएगा इंपल्स का कंडक्शन। तो ऐसे कुछ टॉक्सिन्स होते हैं, जैसे आपका टेट्रोडोटॉक्सिन है, ठीक है ना, टेट्रोडोटॉक्सिन होता है, ठीक है ना, ये आपका पफर फिश से ऑब्टेन्ड होता है, और ये क्या करता है, हमारे सोडियम चैनल को ब्लॉक कर देता है, ठीक है ना, और इंपल्स कंडक्शन को ब्लॉक करता है, ठीक है। यहां पे लिख लेना टेट्रोडोटॉक्सिन, ये पूछे नहीं जाएंगे आगे आपसे, हालांकि टेट्रोडोटॉक्सिन ये जो होता है सोडियम चैनल को इनएक्टिवेट कर देता है, सोडियम चैनल को क्या कर दिया इसने, इनएक्टिवेट कर दिया, और इससे क्या हुआ, हमारा इंपल्स कंडक्शन जो हो गया वो क्या हो चुका है, इंपल्स कंडक्शन इनहिबिट हो चुका है, ठीक है ना। टेट्रोडोटॉक्सिन हो गया। इसके अलावा एक होता है ऐसे एक्साइज सेक्सीटॉक्सिन होता है, ये जो होता है ये भी आपका फिश से ही मिलता है, ठीक है ना। ये जो होता है सेल फिश से ऑब्टेंड होता है, ये प्लफर फिश से मिलता है हमको। मान लो ये कैसे होता होगा बताओ, जो लोग फिश खाते होंगे उन्होंने धोखे से ये वाली खा ली तो उनको होता होगा ये चीज। तो सेल फिश है, ये सेल फिश में रहता है, तो ये भी यही काम करता है और इंपल्स कंडक्शन को क्या कर देता है, इंपल्स कंडक्शन को क्या कर देता है, इनहिबिट कर देता है, ठीक है ना। ये हो गए दोनों जो सोडियम चैनल को क्या कर देते हैं, ये बेसिकली सोडियम चैनल को क्या करते हैं, ब्लॉक कर देते हैं। सोडियम चैनल को ब्लॉक किया इन लोगों ने। टेट्रोडोटॉक्सिन और सेक्सीटॉक्सिन होते हैं, ये फिर से ऑब्टेंड होते हैं और ये लोग क्या कर लेते हैं, ठीक है, ये हो गया टेट्रोडोटॉक्सिन हो गया, सेक्सीटॉक्सिन हो गया, ये हो गया, ठीक है। अब इसके बाद जो नेक्स्ट आता है अपना, दो टॉक्सिन्स का और पेयर है, उसमें एक है बटेरकोटॉक्सिन। बटेरकोटॉक्सिन है ये जो रहता है आपका साउथ अमेरिकन फ्रॉग होता है, उसमें रहता है साउथ अमेरिकन फ्रॉग। अब फ्रॉग किसी को बाइट करने नहीं जाएगा, फ्रॉग लोग बाग उसको ईट करते हैं तो उनको हो सकता है। बटेरकोटॉक्सिन क्या करता है, ये उल्टा काम करता है, ये प्रोलॉन्ग करता है, prolong activation of sodium channel. Sodium channel लगातार एक्टिवेट हो जाएगा। अब भाई वो अगर लगातार एक्टिवेट हो जाएगा तो हमारा इंपल्स कंडक्शन पॉजिटिव फॉर्म में ही तो रह जाएगा ना, अल्टरनेट चलता है एक ही फॉर्म में रुक जाएगा तो वो भी प्रॉब्लम करेगा। प्रोलॉन्ग एक्टिवेशन, जैसे मान लो हम लोग लगातार रनिंग करते जाएं करते जाएं तो एक समय ऐसा आएगा कि हम थक जाएंगे, ठीक है ना। नर्व्स में करता है, जो नर्व्स में जहां इंपल्स कंडक्शन होता है, जहां जहां हमारी नर्व्स गई हैं, जहां जहां इंपल्स कंडक्शन होगा बॉडी में कहीं पे भी हो उसको ये कर जाता है, ठीक है। बटेरकोटॉक्सिन जो होता है ये साउथ अमेरिकन फ्रॉग में रहता है, ये प्रोलॉन्ग करता है एक्टिवेशन ऑफ सोडियम चैनल, लगातार सोडियम चैनल को काम कराता रहता है। तो होता ये कि डिपोलराइजेशन हमारा कांस्टेंट हो जाता है, परसिस्टेंट डिपोलराइजेशन होता है। क्या हो जाता है, परसिस्टेंट डिपोलराइजेशन। डिपोलराइजेशन पे ही रुक गया हमारा पूरा काम। और जब वो डिपोलराइजेशन पे रुक गया यार तो आगे वाले तो इंतजार ही करते रह गए, वो न्यूरॉन वहां इंतजार करता रहा यार कि अल्टरनेट आएगा फिर नेगेटिव पॉजिटिव आएगा, पॉजिटिव पे ही रुक गया ना पूरा, तो वहां टर्मिनल पार्ट तक पहुंचा ही नहीं। जब वहां तक नहीं पहुंचा तो अब न्यूरोट्रांसमीटर रिलीज नहीं होगा, तो अल्टीमेटली क्या होगा, टॉक्सिसिटी वगैरह हो जाएंगी, पैरालिसिस हो जाएगा, स्केलेटल मसल्स काम नहीं करेंगी, पैरालिसिस होगा। सबसे बड़ा सिम्टम यही तो है इनका, पैरालिसिस होता है। इन्होंने कैसे किया, सोडियम चैनल को ब्लॉक कर दिया इन लोगों ने, इसने ब्लॉक नहीं किया, इसने लगातार ओपन कर दिया, लगातार ओपन किया तो डिपोलराइजेशन स्टेज में रुक गया काम। तो हमारा अल्टीमेटली क्या हुआ, इंपल्स का जो कंडक्शन हुआ वो तो इनहिबिट हो गया ना हमारा, सही नहीं हुआ, एक ही जगह रुक गया ना, इंपल्स कंडक्शन इनहिबिट हो गया, समझ गए। तो ये हो गया। ऐसे ही एक और होता है टॉक्सिन जो सब लोग जानते होंगे, सब लोग जानते होंगे, ऐसा कोई नहीं होगा इनको नहीं जानते होंगे, इसको तो जानते होंगे जो लिख रहे हैं।
बटेर कोई जैसा काम करता है बिल्कुल स्कॉर्पियन। स्कॉर्पियन जानते हो, स्कॉर्पियन पॉइजन जो होता है, स्कॉर्पियन जो काटता है किसी को तो उसको सबसे बड़ा सिस्टम पैरालिसिस ही होता है। तो स्कॉर्पियन क्या करता है, यही काम करता है बिल्कुल पूरा ये वाला। So prolong activation of sodium channel, persistent depolarization, impulse conduction को इनहिबिट कर देता है, ठीक है ना। गैंग्लियन यार अब हम कहां से बता दें तुम्हें गैंग्लियन यार, भाई गैंग्लियन ये होता है बेटा, गैंग्लियन ये होता है। अभी हम यहां पढ़ रहे हैं दादा, इस पे इंपल्स कंडक्शन पे पढ़ रहे हैं यार, गैंग्लियन पे तो पढ़ ही नहीं रहे ना हम। ड्रग कहां वाली पढ़ रहे हो हम, हम पढ़ रहे हैं अभी इंपल्स कंडक्शन एक्सोन वाली ड्रग पढ़ रहे हैं, एक्सोन पे चल रहा है यार अभी। अब जब गैंग्लियन पे पहुंचेंगे तो वहां पे अलग पढ़ेंगे ड्रग अफेक्टिंग द गैंग्लियन। अभी हम ये टॉक्सिन्स लिखा रहे हैं जो हमारे इंपल्स कंडक्शन को अफेक्ट करते हैं, समझ गए, जो आपको इंपल्स कंडक्शन को अफेक्ट करते हैं। गैंग्लियन अलग चीज है, गैंग्लियन जंक्शन होता है। अभी हम कहां पढ़ रहे हैं, एक्सोन पे पढ़ रहे हैं। अब आप बोलोगे सर अगर ये होगा तो इस पे इफेक्ट आएगा, आप खुद बताओ आगे का कुछ होगा तो पीछे की चीजें तो अफेक्ट होना ही है ना पूरी, वो सब अफेक्ट हो जाएंगे इनडायरेक्टली, लेकिन ये चीज यहां पर काम कर रही है, ठीक है। प्रोलॉन्ग इनएक्टिवेशन का मतलब समझते हो, ज्यादा देर तक ओपन करना, किसी चीज को ज्यादा करोगे तो वो खराब हो जाएगी कि नहीं होगी, ये बताओ। आप किसी भी चीज को ज्यादा करेंगे तो वो खराब हो जाएगी, उसी स्टेज में रुक जाता है वो, तो अगला फेज नहीं आता ना, वो तो कर लिया, अगला दिन नहीं आएगा ना, तो अगला दिन मतलब अगली प्रोसेस नहीं आएगी, तो डिपोलराइजेशन कांस्टेंट हो गया हमारा। तो ये चार टॉक्सिन्स के नाम बताए, इनको आपको ध्यान रखना है, ठीक है। अब ये तो हुआ हमारा इंपल्स कंडक्शन। अब बात करते हैं हम लोग न्यूरोट्रांसमिशन। देखो न्यूरोट्रांसमिशन जो होता है, न्यूरोट्रांसमिशन की बात अगर हम करें, न्यूरोट्रांसमिशन जो होता है हमारा, इसमें अगर हम देखें ना तो इसके स्टेप्स होते हैं। देखो पहला तो होता है आपका उसका सिंथेसिस होता है। सिंथेसिस कहां से होता होगा यार, कुछ ना कुछ प्रिकर्सर होता होगा उसका, जिससे वो बन जाता होगा नेचुरली हमारे न्यूरॉन में। प्रिकर्सर रहता होगा तो वो बन जाता है हमारी बॉडी में, प्रिकर्सर रहता है तो वो बन जाता है, ठीक है। उसमें क्या रहता होगा, प्रिकर्सर रहता होगा तो वो बन जाता है, ठीक है। अब दूसरा स्टेप क्या बताया था मैंने, बनने के बाद क्या होता है, वो स्टोरेज हो जाता है, ये आप जानते हो, साइनेप्टिक वेसिकल। तीसरा स्टेप सबसे इंपॉर्टेंट है, जो रिलीज होता है। रिलीज जो होता है ना वो आपका ये यूनिवर्सल है, हर न्यूरोट्रांसमीटर यही फॉलो करेगा, इसमें कोई चेंज नहीं होने वाला है। कैसे होता है रिलीज, देखो रिलीज का हमने आपको बताया था, आप जानते हो एक्शन पोटेंशियल मतलब जब ये पॉजिटिव चार्ज कहां पहुंचता है, एक्सॉन को पार करके कहां पहुंच जाता है, टर्मिनल पार्ट ऑफ न्यूरॉन पहुंचता है। कहां पहुंचता है, टर्मिनल पार्ट ऑफ न्यूरॉन पे वो स्ट्राइक करता है। तो इससे किसकी एंट्री होती है, कैल्शियम आयन की एंट्री होती है। किसकी एंट्री होती है, कैल्शियम आयन इंटर करते हैं। और कैल्शियम आयन क्या करते हैं, जो वेसिकल्स की मेम्ब्रेन होती है, वेसिकल्स मेम्ब्रेन जो होती हैं, इन मेम्ब्रेन को क्या कर देते हैं वो वो चेंज करते हैं। वेसिकल्स की मेम्ब्रेन चेंज होती है तो वेसिकल्स जो होते हैं, vesicles fused with fused with pre synaptic membrane, प्री साइनेप्टिक मेम्ब्रेन से क्या कर जाते हैं वो? फ्यूज कर जाते हैं। प्री साइनेप्टिक मेम्ब्रेन से फ्यूज हुए वो, और प्री फ्यूज होने के बाद सबसे इंपॉर्टेंट एक्सोसाइटोसिस से क्या हो जाते हैं? रिलीज हो जाते हैं। कहां पर पहुंचेंगे रिलीज होके? भाई रिलीज होके कहां पहुंचेंगे वो? रिलीज होके पहुंचेंगे कहां पर? साइनेप्टिक क्लेफ्ट में पहुंचेंगे, वहां वो अपना काम करने लगेंगे। हाँ, जेलीफिश में भी रहता है वो, उससे एलानिन से बन जाता है, तो वो अलग चीज है, ठीक है ना। वो अभी अपन ने इस वाली बात की थी, ठीक है। तो ये आपको इतना ध्यान रखना है। तो इतना क्लियर है, ये रिलीज वाला है। फिर रिलीज के बाद अगला एक्शन क्या होता है? रिसेप्टर पर एक्शन होना और टर्मिनेशन होना। तो ये आपको पांच स्टेप पूरे पता होना चाहिए, सीक्वेंस आना चाहिए, ये इंपॉर्टेंट है। सब न्यूरोट्रांसमीटर आप कोई भी टॉपिक का पढ़ लोगे, नाम लिखोगे बस वहां के एसिटाइलकोलिन का रिलीज मैकेनिज्म यही होगी। तो आप दोबारा से अपन मैकेनिज्म नहीं पढ़ेंगे, ठीक है ना। मैकेनिज्म यही रहेगी, बस हम बताएंगे कि रिलीज होता है, आपको आता है, बस इतना हम आपसे बोलेंगे, ठीक है। तो ये अभी हमारा इंट्रोडक्टरी पार्ट है। कल और आपका एसी का एपीएचई का ही क्लास होगा पूरा। अभी हमारा आपको कोलिनर्जिक सिस्टम पर हम नहीं पहुंचेंगे, हम एपीएचई पढ़ेंगे अभी, ठीक है। उसमें अभी बहुत सारी चीजें पढ़ना है हमें, डिफरेंस बिटवीन पढ़ना है आपका Autonomic Nervous System में सिंपैथेटिक और पैरासिम्पैथेटिक, उनके एक्शंस के बारे में पढ़ना है हमको, क्रेनियल नर्व्स के नाम पढ़ने हैं, और हमको जो हमारी स्पाइनल नर्व्स होती हैं उनके नाम पढ़ने हैं। तो पूरा हमको ये पढ़ना है। तो कल की क्लास में हम यही चीजें पूरी करेंगे, ठीक है ना। तो कल अपन फिर इसी टाइम पर मिलेंगे और ये पूरा करेंगे, ठीक है, ये ध्यान रखना है। ओके।